कि इस दाश्लक्स ओफ्द घीश्टर्स फील्ड तुए और फ्लक्स जीरो धिया है यह चार ओप्षिनन एलेक्ट्रिक फील्ड मस्ट बीजिरों एंडिंवेर ओन दसफीज फिड़ीज टोटल चार्ग इंसाइट उन्ट उसलेक्ट्रिक पीजिवे एपलाई करो देखो इडोट डी एस किसके एकोल होता है क्यूं इंसाइड अपोन एपसालन नोट और यह क्या है नेट फ्लक्स पासिंग थूए क्लोजड सर्फेस और यह दिया है जीरो अब यहां से चेक करेंगे देखो पहला ओप्शन इलेक्ट्रिक फिल्ड मस्ट भी जिर हो जाएगा अगर एंगल 90 हो जाए तो जरूरी नहीं इलेक्ट्रिक फिल्ड ही जीरो हो तो पहला ओप्शन इंकरेक्ट आगे हो तो टोटल चार्ज इंसाइड दा सर्फेस मस्ट भी जिरो अभी स्कॉइप लाए करो यह क्या है टोटल चार्ज एपसालन नोट उदर जागे जरूरी नहीं है इलेक्ट्रिक फिल्ड तो कुछ भी हो जाए बट इन दो चीजों का डॉट प्रडट जिरो होना चीज़ जरूरी नहीं इलेक्ट्रिक फिल्ड और यह वेक्टर परपेंडिगर रोजए तो बीजिरो जाएगा किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फिल्ड ए्रे वेक्टर बीच में एंगल जीरो और किसी दूसरे पर बरनेटी तो अपोजिट हो जाएगा तो कुछ भी हो सकता है जरूरी नहीं है और कहीं पर एलेक्रिक फिल्ट जीरो जीरो जाएगा तो यह भी ओप्षन इंकरेट आगे लिए अगर चार्ज आउट साइड दा सर्फेस मस्ट भी जिरो बार वाले चार्ज पर तो डिपेंड नहीं करता है के वल किस चार्ज की बात करता है क्लोस सर्फेस से पास करने वाला इंसाइड चार्ज पर डिपेंड करता है आउट साइड चार्ज तो आप कितना भी ले लो यह कोई बोड़ी है केवल किस चार्ज पर डिपेंड करता है जो इंसाइड है बाहर तो चार्ज आप रखो या न रखो कोई फ्रग नी पड़ेगा तो चार्ज बाहर नो जीरो भी हो झाल